Hello students, Devendra academy में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में मैं आपको कक्षा 10वीं का हिंदी विषय का जो अर्धवार्षिक परीक्षा का पेपर लेकर आया हूं, तो आप इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए। इसमें सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शामिल किए गए हैं, ठीक है। तो क्या है ना, जो आपका कल पेपर होने वाला है हिंदी विषय का, उसके लिए आपके पास बहुत ही कम टाइम है। तो कम टाइम में आप अच्छे से अच्छी तैयारी कर सकते हैं इस वीडियो को देख कर, ठीक है। इसमें सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही शामिल किए गए, हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है ये वीडियो आपके लिए। तो आप इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए। इसमें जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं आप उनको अच्छे से तैयार कर लीजिए। देखिए इसमें सभी क्वेश्चन आंसर सहित दिए गए हैं, आंसर सहित बताए गए हैं आपको। तो आप पेपर जाने से पहले, पेपर के पहले एक बार इसको ज़रूर देख लीजिए। सभी को इन जो मैं, मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ आपको, इन सभी क्वेश्चंस को आप एक बार अच्छे से तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, सभी क्वेश्चन आप अच्छे से अटेम्प्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले तो पैटर्न तो आपको पता ही है ना, अस्सी मार्क्स का आपका पेपर होने वाला है, जी तो, जी तो आपको पता ही है। इसके बाद देखिए जो तीन घंटे का आपके पास टाइम रहेगा। तो जो देखिए जो हमारा पहला जो क्वेश्चन है, इसके पहले भी मैंने एक वीडियो डाला है और इसके बाद में मैं एक और वीडियो डालूंगा जिसमें मैं आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बताऊंगा। तो इसके बाद मैं जो वीडियो डालूंगा उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, सभी के सभी इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। और उसमें जो भी क्वेश्चन होंगे, जितने भी मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप जितने भी मैं डालूंगा वो सभी आएंगे। तो आप उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं वो वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए, ठीक है। देखिए इसमें जो मैं बता रहा हूँ आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फर्स्ट, फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है नाटक और एकांकी में अंतर लिखिए। तो देखिए हमें नाटक और एकांकी में अंतर लिखना ये पूछा ही जाता है, ये बार बार पूछा जाता है, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए। ये देखिए यहाँ पे नाटक और एकांकी में अंतर दिया गया है, इसको देख लीजिए। क्वेश्चन है हमारा, ये दिया नाटक और एकांकी में अंतर, आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है, अच्छे से याद कर लीजिए आप इसको, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखिए ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट था। इसके बाद दूसरा इंपॉर्टेंट हमारा जो क्वेश्चन है वो देखिए, वो है हमारा खंड काव्य की परिभाषा एवं दो खंड काव्य के नाम और उनकी रचयिता के नाम, ठीक है। हमें क्या करना है, खंड काव्य की परिभाषा लिखनी है, दो खंड काव्य के नाम लिखने हैं और उन वो खंड काव्य किसने लिखी, किसने है ना, उनकी रचना किसने की, उनके नाम लिखनी, ठीक है। तो ये रहा उसका आंसर। देखिए ये रहा आंसर, आंसर है देखिए खंड काव्य की परिभाषा हो गई, ये उनकी दो, देखिए यहाँ पर चार लिख दिए, ठीक है। जैसे कि जानकी मंगल एक खंड काव्य है, तुलसीदास ने लिखा, इसकी रचना की, ठीक है। सुदामा चरित एक खंड काव्य है, नरोत्तम दास ने। फिर सिद्धा सिद्धराज मैथिली शरण गुप्त ने और गंगा गंगावतरण जगन्नाथ दास रत्नाकर ने, ठीक है। तो ये चार दिए गए यहाँ पे। अब कुछ सिर्फ कितने लिखनी है, दो लिखनी है। इसके बाद देखिए तीसरा जो हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है गीतिका छंद की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए, ठीक है। ये है हमारा क्वेश्चन। तो देखिए ये इसमें आंसर भी देख लीजिए, गीतिका छंद की परिभाषा दी गई है यहाँ पे, ये रही परिभाषा गीतिका छंद की, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। इसके बाद ये उसका उदाहरण रहा गीतिका छंद का। देखिए ये जो यहाँ पे लिखा है इन मात्राओं को लिखना बहुत जरूरी है, ठीक है, ये बहुत, ये जब बहुत जरूरी है, इन्हीं से हमें क्या पता चलता है मात्राओं की गिनती करके कि ये गीतिका छंद, छंद कौन सा है, ठीक है। तो इसके बाद देखिए जो हमारा तीसरा क्वेश्चन था वो देख लीजिए। अब चौथा क्वेश्चन देख लीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी क्वेश्चंस को आप अच्छे से देख लीजिए और सभी को अच्छे से तैयार कर लेना है आपको, ठीक है। आपके पास टाइम बहुत ही कम है और पढ़ने को बहुत सारा है, तो आप इस जो भी मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ आपको, इन क्वेश्चंस को आप पढ़ लीजिए, ठीक है ना।
और इसके पहले भी मैंने एक वीडियो डाला था, उसमें भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही बताए थे मैंने, तो वो भी उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उस वीडियो को भी जल्दी देख लीजिए, अच्छे से देख लीजिए, ठीक है, क्योंकि उसमें भी सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही शामिल किए गए हैं, इन्हीं में से आपका पेपर आएगा, ठीक है। तो ये ये रहे हमारे संधि के भेद। संधि के भेद बताइए, तो संधि के भेद ये देखिए, संधि के प्रमुख तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि एवं विसर्ग संधि। देखिए यहाँ पे उपभेद भी लिखे गए हैं, दीर्घ दीर्घ गुण, वृद्धि, यण और अयादि, ठीक है। तो ये प्रकार रहे भेद, देखिए इसको आंसर पूरा अच्छे से किया गया है यहाँ पे, तो आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है भक्ति काल की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। भक्ति काल की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, या दूसरे प्रकार से पूछा जा सकता है कि भक्ति काल की दो विशेषताएं लिखकर दो कवियों के नाम लिखिए। तो देखिए ये विशेषताएं भी दी गई हैं यहाँ पे और कवियों के नाम भी। ये आपकी विशेषताएं यहाँ पे सात विशेषताएं बताई गई हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप। ये रही सातवीं विशेषता। इसके बाद कवियों के नाम भी है सूरदास और तुलसीदास, ठीक है। ये हो गए हमारे पांच। अब छठवां क्वेश्चन देख लीजिए। छठवां क्वेश्चन हमारा स्थायी भाव एवं संचारी भाव में अंतर लिखिए, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी देख लीजिए आप। ये यहाँ पे अंतर लिखा हुआ है, चार अंतर, ठीक है। तो इसको आप अच्छे से नोट कर लीजिए, अच्छे से इनको याद कर लीजिए। इसके बाद सातवां देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, रस की परिभाषा लिखिए। तो ये रही हमारी रस की परिभाषा। रस को काव्य की आत्मा का बताया गया है। देखिए इसको, देखिए ये रस की पूरी परिभाषा दी गई है यहाँ पे, इसको आप अच्छे से तैयार कर लीजिए और ठीक है ना। और रस की निष्पत्ति कैसे होती है, तो ये भी यहाँ पर सब कुछ बताया गया, इसका पूरा आंसर लिखा है, तो आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। इसके बाद आठवां जो हमारा क्वेश्चन है वो देखिए, काव्य की परिभाषा लिखिए तथा उसके भेद बताइए। तो काव्य की परिभाषा ये यहाँ पे दिया गया, देखिए उसी में मैंने आंसर भी ऐड कर दिया है, तो आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पे ये रही काव्य की परिभाषा और उसके भेद भी लिखे हैं, है ना, तो इसको आप अच्छे से देख लीजिए। इसके बाद देखिए, इसके बाद नेक्स्ट हमारा जो नौवां क्वेश्चन है वो देख लीजिए आप। निम्न में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए, विद्यार्थी जीवन और अनुशासन, और दूसरा है विज्ञान के बढ़ते चरण। तो इन दोनों में से कोई आपको लिखना, और तीसरा और इसमें एक और ऐड कर लेना, उसमें है हमारा कौन सा, कोविड कोविड नाइन्टीन, ठीक है, कोरोना वायरस, तो उसके ऊपर भी आ सकता है, ठीक है। तो आप उसको भी आप एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है, वो भी इंटरनेट से कहीं से भी पढ़ लीजिए आप उसको, ठीक है। तो देखिए हमारा जो मैंने आपको दो बताया, जो विद्यार्थी और अनुशासन और विज्ञान के बढ़ते चरण, तो देखिए हमारा अनुशासन का महत्व है, इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए। ये रहा, देखिए इसमें हम एक प्रश्न, जो हमारी रूपरेखा है वो क्या है, पहली प्रस्तावना, दूसरी अनुशासित जीवन, तीसरा अनुशासन का महत्व, चौथा अनुशासन के प्रकार, पांचवा है अनुशासन का तात्पर्य, छठवां विद्यार्थी एवं अनुशासन, सातवां उपसंहार। तो इन्हीं के आधार पर, इन्हीं इसी रूपरेखा पर हमें क्या करना, पूरा निबंध लिखना है। तो ये देखिए प्रस्तावना हो गई आपकी, अनुशासित जीवन हो गया, अनुशासन का महत्व, अनुशासन के प्रकार, अनुशासन का तात्पर्य, अनु देखिए, और लास्ट में क्या है आपका विद्यार्थी एवं अनुशासन, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा अनुशासन वाला, ठीक है। इसके बाद देखिए हमारा जो दूसरा है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, इसको भी देख लीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी भी प्रकार से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसको भी आप अच्छे से नोट तैयार कर लीजिए। देखिए ये हो गया हमारा, इसको देखते जाइए आप, रूपरेखा देखिए यहाँ पे लिखी गई है, ये प्रस्तावना हो गई हमारी विज्ञान के, विज्ञान वरदान के रूप में, तो आप इसको देख सकते हैं।
पहला है खाद्यान्न के क्षेत्र में, दूसरा उद्योग एवं विज्ञान, तीसरा शिक्षा के क्षेत्र में, चौथा आवागमन के क्षेत्र में, पांचवा चिकित्सा के क्षेत्र में, छठवां है संचार के क्षेत्र में, सातवां वस्त्र निर्माण के क्षेत्र में, ठीक है ना। इसके बाद विज्ञान अभिशाप के रूप में, अब अभिशाप देखिए कि विज्ञान से क्या अभिशाप हो है ना, अभिशाप के रूप में किस प्रकार है विज्ञान, तो उसको देख लीजिए विज्ञान अभिशाप के रूप में। तो यहाँ पे लिखा गया है कि विज्ञान ने जहाँ मनुष्य को सुख सुविधा एवं स्वास्थ्य दिया है, वहीं दूसरी ओर एक विशालकाय दानव की तरह भयानक मुँह खोले हुए उस मृत्यु को नींद सुलाने को बेचैन है, ठीक है। तो इसको भी देख लीजिए आप अच्छे से। लास्ट में आपका उपसंहार हो गया, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, ये हमारा दसवां क्वेश्चन के रूप में जो मैंने यहाँ पे ऐड किया है वो है हमारा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर अनु संवाद लिखिए, संवाद लिखना है, संवाद लिखना है राष्ट्रीय एकता, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, कंप्यूटर का आविष्कार, ठीक है। तो देखिए ये रहा हमारा राष्ट्रीय एकता, ये हमारा राष्ट्रीय एकता पर संवाद रहा, संवाद हम संवाद लिखना है, ठीक है। तो ये संवाद रहा राष्ट्रीय एकता पर। इसके बाद देखिए हमारा बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ पर, इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है, इसमें आते हैं ये संवाद लिखने। इसके बाद नेक्स्ट देखिए पत्र लेखन आएगा हमारा, पत्र लेखन आएगा हमारा चार नंबर का है ना, तो इसको भी देख लीजिए आप। तो ये क्वेश्चन जो है यहाँ पे दिया गया है, ये पत्र बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यही पूछा जाता है बार बार, ठीक है। वार्षिक परीक्षा की तैयारी की जानकारी देते हुए अपने पिताजी को पत्र लिखिए, या इसको इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि पिताजी को पत्र लिखकर अपनी शैक्षिक प्रगति एवं लक्ष्य से अवगत कराएं। तो इस देखिए पूरा पैटर्न यहाँ पर समझाया गया है, कहाँ आपको क्या लिखना है। यहाँ पे आपको अपना, यहाँ पे जिस तारीख को लिख रहे हैं वो तारीख लिखनी है और अपनी जगह लिखनी है, ठीक है। इसके यहाँ पे आप देखिए पूरा जिस तरीके से पूरा पैटर्न है, आप पैटर्न को देख लीजिए और इसी तरीके से आपको लिखना, लास्ट में यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, ठीक है ना। इसके बाद देखिए एक और दिया गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ये रहा आपका, ये आपका क्या है, ये है आपका आवेदन पत्र, ठीक है। तो इसको भी देख लीजिए आवेदन पत्र किस तरीके से लिखे जाते हैं, ठीक है। तो इसको ये पूरा ये पैटर्न है, इसको भी देख लीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको भी लाइटली नहीं लेना, ठीक है। इसको भी आप अच्छे से तैयार कर लीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारा, इस देखिए पूरा पैटर्न देखना है आपको, ठीक है। ये पूरा पैटर्न दिया गया, देख लीजिए, ठीक है। ये है आपकी एप्लीकेशन यानी कि आवेदन पत्र, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट देखिए एक और आवेदन पत्र स्थानांतरण प्रमाण पत्र है, स्थानांतरण प्रमाण पत्र देख लीजिए आप इसको, इस किस तरीके से लिखा जाता है इसका पूरा पैटर्न देख लीजिए, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं, जो भी मैंने आपको क्वेश्चन के रूप में जी सब यहाँ पे ऐड इस पीडीएफ के जरिए मैंने आप तक पहुँचाया है, वो सभी का सभी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप इन क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर लेंगे। और इसके पहले मैंने एक और वीडियो अपलोड किया है, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वो वीडियो भी देख लीजिए। इन दोनों वीडियो में से आपको आपका अर्धवार्षिक पेपर आ जाएगा, ठीक है। और इसके बाद मैं एक और वीडियो अपलोड करूंगा, उसमें भी मैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट हैं उनको भी मैं उस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाऊंगा, ठीक है। तो उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं वो वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.